नमस्कार दोस्तो यहां सब्सक्राइब करने सदों यहां यहां वजन का बढ़ा हों कुने सब्सक्राइब यहां बाद करें रखें तो हमारा वेट सही रहेगा और बढ़ भी जाएगा यह हम आज आपको बताएंगे दोस्तों क्या खाना चाहिए वाट टू इटू गेन वेट जिससे कि आपका वजन बढ़े और आप तंदुरूस्त नजर आएं दोस्तों लड़कों का या नोजवान लोगों का शरीर गठीला और तंदुरूस्त नजर आएं तभी वह खुबशूरत नजर आते हैं और अच्छे और तंदुरूस्त सेहत मंद बोड़े पर आप कोई भी कपड़ा पहन लीजिए वह आपको जचेगा चाहें एक सिंपल सी टीशर्ट ही क्यों नहों दोस्तों तो आएए आज के ह हम इस वाइस ओवर में देखते हैं वजन कैसे बढ़ाएं दोस्तों इस भागम भाग से भरी जिंदगी में ज्यादा तर नवजवान लोग अपनी सिहत का ख्याल नहीं रख पाते कुछ काम के बोज़ की वज़ा से तो कुछ लापरवाही की वज़ा से आज यहां हम आपको कुछ घरेलू टिप्स बता रहे हैं इनका इस्तेमाल करने से आप अपना वज़न प्राकृतिक रूप से बढ़ा लेंगे दोस्तों और कुछ ही दिनों में आप हठे कठे नजराने लगेंगे वज़न कैसे बढ़ाएं इसके लिए आप हमारे वियो को सुनते रहें वज़न बढ़ाने के लिए अंकूरित अनाज का उपयोग करें दोस्तों अंकूरित अनाज मर्दों की सेहत के लिए बहुत ही अच्छा होता है और यह पोशक तत्वों से भरपूर भी होता है साथ ही अंकूरित अनाज जिंक जैसे पोशक तत्वों का अच्छा सोर्स माना जाता है जिंक में जो पोशक तत्व होते हैं वह शारिरी कमजोरी को धूर करने के साथ साथ पुरुशों में नपुनसक्ता की समस्या को भी खत्म करते हैं और इनका उपयोग आपके मसल्स को मजबूत भी बनाता है तमाटर से वजन कैसे बढ़ाएं दोस्तों तमाटर में लाइकोपीन के मातरा बहुत अधिक पाई जाती है लाइकोपीन पदार्थ पौधों में पाया जाता है लाइकोपीन पदार्थ एक नेचुरल केमिकल है यह केमिकल अपने एंटि ऑक्सिडेंट गुनों के लिए जाना तब ही ठमाटर खाने वालों का चेहरा ठमाटर जैसा ही लाल दिखने लगता है दोस्तों अपने आपको निरोगी तंदुरूष्ट और चूस्त दुरूष्ट चेहरे की चमक बढ़ाने के लिए रोजाना एक ठमाटर खा सकते हैं आप लहसुन का प्रयोग दोस्तों लहसू प्रतिरोधक शमता को बढ़ाते हैं और साथ ही इसमें एंटी ऑक्षिडेंट गुण भी मौजूद रहते हैं जो हमारे शरीर का ब्लड सर्कुलेशन सुचारू रूप से चलने में मदद करता है दोस्तों वजन बढ़ाने के लिए कद्दू का सेवन दोस्तों सुनने में फाइवर, मिनरल्स और भी कई तरह के स्वास्ते वर्धक इंटी ऑक्सिडेंट पाये जाते हैं इसके इनहीं गुणों की वज़ह से इसका नियमित सेवन करने से जीवन भर आपकी त्वाचा जवान बनी रहती है और बहुत से मेडिकल प्रोडक्ट्स में इसका इस्तेमाल भी होता है दोस्तों अंडे से वजन कैसे बढ़ें अगर आप अंडे खाते हैं तो इसे अपने नियमित डाइट में शामिल करें अंडा आपके मसल्स को मजबूत बनाने के लिए और शधी की तरह काम करता है इसमें अमीनो एसेड पाया जाता है और इसमें केल्शियम तथा अंडे के पीले भाग में प्रोटीन भरपूर मात्रा में होता है जो शरीर को ताकत्वर बनाता है यहीं एक प्रमुख कारण है जिसकी वजह से ज्यादा तर लोग अंडे को अपने नाश्टे में नियमित रूप से शामिल करते हैं स्वस्त रहने के लिए अनार का प्रयोग दोस्तों अपनी डाइट में अनार का जूस नियमित रूप से शामिल करने से भी आपका ब्लड शुद करने और आपके शरीर में खून बनाने में मदद होती है और इसके अलावा भी कही तरह से आपके शरीर को स्वस्त रखने में अनार एक महत्वपून भूमिका निभाता है इसलिए सब्ता हमें कम से कम एक बार अनार का जूस जरूर लें अब देखते हैं दोस्तों कि क्या खाएं जिससे हमारा वजन बढ़े स्वस्त रहने के लिए शिमला मिर्च का उपयोग दोस्तों शिमला मिर्च में भी काफी प्रभावशालिक गुन होते हैं जो इंसान के शरीर को स्वस्तह रखने में मदद करते हैं एक रिसर्च के अनुसार लाल शिमला लूंआ मिर्च में औरेंज जूस کے मुकाबले तीन गुनत ज्यादा विटामिन सी पाया जाता है साइन्टिस्ट की माने तो शिमला मिर्च में फ्लेवोनोईट्स के गुण भी मौजूद रहते हैं और फ्लेवोनोईट्स तत्व मर्दों को सेहत मंद रखने में एक अहम भुमिका निभाता है और लाल शीमला मेर्च फ्लेवोनुइट से लेने के लिए एक बढ़ियां शुरूत है दोस्तों वजन बढ़ाने के लिए सोया का उप्योग किया जा सकता है और ज़्यादा तर हिल्थ टॉनिक प्रोडक्त में आप लोगों को सोया प्रोटीन का भर पूर इस्तेमाल किया जाता है यह आपकी बोडी में कोलेस्ट्रोल की मातरा को भी कंट्रोल करके रखता है रोजाना 20-25 ग्राम सोया का सेवन करना आपके शरीर में कोलेस्ट्रोल को कंट्रोल कर सकता है ज्यादतर बाजार में जो हेल्थ केर प्रोडक्ट हैं या वजन बढ़ाने वाली दवाईयां या पाउडर मिलते हैं उनमें सोया पाउडर का भरपूर इस्तेमाल किया जाता है कई बोडी बेडिंग पाउडर जो ज्यादा तर्जीमों में बिखते हुए देखे जा सकते हैं उनमें सोया प्रोटीन का ही इस्तेमाल किया जाता है दोस्तों ड्राइफ फ्रूट्स ड्राइफ फ्रूट्स स्वस्त रहने का एक सबसे बेहतर विकल्प है ड्राइफ फ्रूट्स में भरपूर मात्रा में प्रोटीन पाया जाता है और पुरुशों को ड्राइब फ्रूट्स का सिवन नियमित रूप से करना चाहिए फिर चाहें आप इनको भून कर खाएं या कच्चा खाएं ड्राइब फ्रूट्स में आम तोर पर फाइवर, मिनरल्स, विटामीन और एंटी ओक्सिडेंट ततो पाए जाते हैं जिन से आपके मुसल्स मजबूत होते हैं और शारीरिक दुरबलता भी दूर होती है, दोस्तों और साथ में दिमाग भी तेज होता है ड्राइब फ्रूट्स में रोक प्रति रोधक शमता भी अधिक होती है, दोस्तों जो आपकी बिमारियों को दूर भगाने में काफी मदद करती है इसलिए हो सके तो dry fruits का नियमित रूप से सेवन करने लग जाए वजन बढ़ाने के लिए आम और पपीता दोस्तों आम और पपीते में vitamin A भरपूर मात्रा में पाया जाता है और आम में amino acid, vitamin C, vitamin E, iron, calcium, potassium और इसके अलावा भी कई और तत्व जैसे vitamin B और तमाम antioxidant तत्व मजूद रहते हैं अगर हो सके तो सुबह नाष्टे के समय आप पपीता जरूर खाएं और दो पहर के भूजन के बाद आम खाना ठीक रहता है पपीता एक fruit है जिसका 7 आप 12 महीने कर सकते हैं दोस्तों अब वजन बढ़ाने के लिए low fat dairy products दोस्तों वजन बढ़ाने के लिए आप सबसे बेहतर उपायों में से एक low fat dairy products जैसे कि दूध दही चांच और मक्षन इन सभी चीजों में प्रोटीन बहुत अधिक मात्रा में होती है इसलिए पुरूशों को इनका नियमित रूप से सेवन करना चाहिए एक कप दूध में लगभग आठ मिलीग्राम केमिटीन मिलता है दूध से बनी चीजों में कैल्शियम विटामिन जैसे जरूरी पोशक तत्त मुझूद रहते हैं इसके अलावा इनमें कार्बोहाइट्रेट और विटामिन डी भी बहुत अच्छी मात्रा में पाया जाता है दोस्तों जिसे आपकी मानस्पेशियों को मजबूति मिलती है वजन बढ़ाने के लिए मंगफली का प्रयोग मेंगफली में धिक मात्रा भर मुझूद भया जाता है और पूरुशों में कमजोरी की समाप्ती हो जाती है मुठली एक स्सता विकल्प है इसलिए इसे गरीबों का बादाम ही भी गहा जाता है दोस्तों और इसके साथ सबसे बढ़िया एक जो रोथ है दोस्तों और वह हमारे घर में भी होता है आपके पास चना हो अगर या गेह लिए और खाली जिए अंकूरित होने के बाद एक दिन चाहें उसको पानी में से निकाल करके बांद के रख दीजिए जब उनकूरित हो जाए उससे खाली जिए सबसे ज्यादा फायदय करता है और इजली होता है आपकी कई सारी बीमारियों को भी छुमंतर कर देता है और होंगे फिर उनको एक कॉटन के कपड़े में लपेड दीजिए और वो जब अंकूरित हो जाए तो उससे खाए हलका चाहें तो आप टेस्ट के लिए नमक छिडख सकते हो उस पर और उसका सेवन कीजिए आपका वेट इसली हो जाएगा दोस्तों तो देखा आपने कि आज ह बताया अगली कड़ी में हम जुड़ेंगे आप सब हिससे कुछ एक और महतुपूर्ण जानकारियों को लेकर गए दोस्तों तब तक के लिए हमें आज्या दीजिए धन्यवाद नमस्कार